अगर आपका Tarot Occult में इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। When I say A to Z मतलब बहुत सिंपल सिंपल बेसिक चीज़ों से लेकर जो भी मेन मेन टॉपिक्स होते हैं, each and everything connected and related to tarot is covered in this course. और अपनी इस जर्नी को कैसे आप फर्दर लेकर जा सकते हैं, यानी कि कैसे आप एक प्रोफेशनल Tarot Card Reader बन सकते हैं, अपना करियर Tarot में बना सकते हैं, ये भी इस कोर्स में कवर्ड है। और अगर इसी से ही रिलेटेड कोई भी डाउट, कोई भी सवाल आपके मन में है, आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 23 जून से लेकर 30 जून तक की आपकी Tarot Readings हैं, Tarot प्रेडिक्शंस हैं और इस वीडियो में सभी साइंस के साप्ताहिक राशिफल हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। तो चलिए जी देखते हैं कि कमिंग वीक आप लोगों के लिए क्या लेकर आ रहा है। Aries, आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है फ्लावरिंग। I don't know इस कार्ड को आप कितना देख पा रहे हैं। इस कार्ड में जो फीमेल है वो कमल के फूल के ऊपर बैठी हुई हैं और बहुत ही खूबसूरत फीमेल हैं। आसपास की एनर्जीज भी बहुत ब्यूटीफुल हैं और जब भी, भी ये कार्ड मैं देखती हूँ मुझे माँ लक्ष्मी का ध्यान आता है। माँ लक्ष्मी सिर्फ पैसा, मनी, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों को नहीं रिप्रेजेंट करती हैं, साथ ही साथ सुख समृद्धि को भी रिप्रेजेंट करती हैं। और ओवरऑल के लिए देखें तो कुछ ऐसा ही आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है, यानी कि माँ लक्ष्मी की ब्लेसिंग्स आपके ऊपर रहती हुई दिख रही हैं। और कहीं मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड कुछ भी इश्यूज, मसले पीछे अगर आप फेस कर रहे थे या फिर नहीं भी फेस कर रहे थे तो ये वीक you know इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। अगर फेस कर रहे थे तो कहीं किसी लेवल पे चीज़ें बेहतर होती हुई दिख रही हैं और अगर नहीं फेस कर रहे थे कुछ भी इश्यूज़ मनी, पैसे से रिलेटेड तो you know otherwise भी किसी ना किसी लेवल पे आपको गेन होता हुआ दिख रहा है, फ़ायदा होता हुआ दिख रहा है। होता है ना कभी-कभी किसी को उधारी दी, मिल ही नहीं रही है या फिर कोई पेमेंट अटकी हुई है, वो आपको मिल सकती है। और कहीं एक कंफर्ट भी रहता हुआ दिख रहा है मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड। फाइनेंशियल स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी या तो इस वीक आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में महसूस कर रहे हैं या फिर कैसे एक फाइनेंशियल स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी आए उसके लिए एफर्ट आप करते हुए दिख रहे हैं और जो भी कर रहे हैं बहुत एक पॉजिटिविटी सी रहती हुई दिख रही है। यानी कि आपको ऐसा इस वीक लग सकता है कि जो भी आपके फाइनेंशियल गोल्स हैं आप अचीव कर लेंगे। ऑल इन ऑल ये वीक अच्छा जाता हुआ दिख रहा है।
एंड पर्सनल फ्रंट से रिलेटेड आप लोगों के लिए क्लिंगिंग टू the past का कार्ड है और इस कार्ड में जो फिगर है वो पुरानी सी कोई एल्बम, किताब लेकर उसके ऊपर बहुत ज़्यादा अटेंशन दे रही हैं। अब देखिए, अगर हम लिटरल मीनिंग देखें तो पास्ट की किसी चीज़ को बहुत टाइटली पकड़ कर बैठे हुए हैं। अब सबके लिए डिफ़र करेगा क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, कुछ के लिए कोई कनेक्शन हो सकता है, कुछ के लिए पास्ट में आपने किसी अपने लव्ड वन को कोई बात कही उसके ऊपर आप बहुत ग्रिप कर रहे हैं, या किसी लव्ड वन ने आपको कोई बात कही उसको आप बहुत टाइटली पकड़ कर बैठे हुए हैं, कोई इवेंट है, कोई भी पास्ट की चीज़ पे आप ज़्यादा फोकस करते हुए दिख रहे हैं। और कहीं देखिए ये पास्ट की जो भी चीज़ है या कोई भी चीज़ जिसको आपने बहुत टाइटली पकड़ा हुआ है, हैप्पी एनर्जीज नहीं आपके लिए लेकर आ रही हैं। आप ग्रिप करते हुए दिख रहे हैं, अफसोस करते हुए दिख रहे हैं, किसी लेवल पर रिग्रेट करते हुए दिख रहे हैं। होता है ना, कभी हमने कोई ऐसी चीज़ कर दी या you know किसी ने हमारे साथ कुछ गलत कर दिया और हम इतना ज़्यादा उसको पकड़ कर बैठ जाते हैं, क्रिप करते हैं, काश ऐसा ना हुआ होता तो आज ये चीज़ ना होती, काश मैंने ऐसा ना कहा होता तो ये ना होता। तो इस तरीके की एनर्जीज इस वीक रहती हुई दिख रही हैं। और देखिए जब भी, भी हम ऐसी एनर्जीज़ में होते हैं ना तो फिर हम परेशान ही होते हैं और इनफैक्ट मैं कहूँगी कि हम फ्यूचर को भी ख़राब करते हैं, क्योंकि जो आप आज कर रहे हैं ना वही आपका फ्यूचर डिसाइड कर रहा है। और पास्ट का हमारी लाइफ में सिर्फ और सिर्फ एक ही मकसद होना चाहिए, लर्निंग लेना। जो भी मिस्टेक हमसे हुई उसने हमें क्या सिखाया, उसने हमें क्या लेसन दिया, उसको लेना। इसके अलावा पास्ट का हमारी लाइफ में और कोई मायने और कोई मतलब नहीं होना चाहिए। हाँ, कभी-कभी हैप्पी मेमोरीज होती हैं, you know जो खुशी देते हैं मोमेंट्स, उनके बारे में हम ज़रूर सोच सकते हैं, बट इसके अलावा हमें पास्ट के ऊपर नहीं फोकस करना चाहिए। इसके अलावा जब भी, भी हम पास्ट के ऊपर फोकस करते हैं, हम ना ही अपना आज ख़राब करते हैं, हम अपना फ्यूचर भी ख़राब करते हैं। क्योंकि ये Weekly रीडिंग है तो बहुत बड़ी कोई चीज़ नहीं रहती हुई दिख रही है, लेकिन इंग्लिश में एक कहावत है ना, stitch in time saves nine. तो जब छोटी-छोटी सी चीज़ें होती हैं ना, तभी हम उनको रोक लेते हैं, तो उनको बड़ा होने से हम बचा लेते हैं। तो फिर से कहूँगी कि इस वीक कैसे आप इन्हीं चीज़ों से खुद को बाहर निकालें, कैसे आप जो भी प्रेजेंट सिचुएशन है उस पर फोकस करें, कैसे आप एक गोइंग विद the flow वाली एनर्जीज में रहें, एक सरेंडर मोड पे रहें, इस पे आप ज़्यादा फोकस करें। ऐसा करेंगे तो ये वीक अच्छा जाएगा, नहीं तो थोड़े से परेशान हो सकते हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए रेवोल्यूशन का कार्ड है। रेवोल्यूशन का कार्ड कहीं ट्रांसफॉर्मेशन की बात करता है, चेंज की बात करता है। और देखिए इस कार्ड में लिखा हुआ है give up the old way to make, give up the old to make way for the new. और कहीं देखिए इस कार्ड की गाइडेंस ज़्यादा मुझे पर्सनल फ्रंट के लिए रहती हुई दिख रही है, क्योंकि पर्सनल फ्रंट में कार्ड है क्लिंगिंग टू the past, यानी कि आप पास्ट की किसी बात को पकड़ कर बैठे हुए हैं। और गाइडेंस का कार्ड कहता है कि आप पुरानी चीज़ों को छोड़ें ताकि नई चीज़ें आपकी लाइफ में आ पाएँ। और ट्रांसफॉर्मेशन की बात करता है, चेंजेस की बात करता है। इनफैक्ट मैं कहूँगी ये कार्ड कहता है सडनली you know अपने आप को आप इसमें से बाहर निकालें, नहीं तो फिर समय आपको इसमें से बाहर निकालेगा या फिर यूनिवर्स आपको बाहर निकालेंगे और आप नहीं अगर निकलेंगे तो फिर परेशान होंगे। तो इसके ऊपर ज़रूर आप इस वीक फोकस करें या फिर इसके ऊपर ज़रूर आप वर्क करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए एरीज साइन का कार्ड है। देखिए आपका साइन भी एरीज है, आपके लिए कार्ड भी एरीज है और एरीज राशि कहीं एक्शन को रिप्रेजेंट करती है, कहीं you know एक enthusiasm, excitement, high energy levels को रिप्रेजेंट करती है। और इस हिसाब से पर्सनल फ्रंट का कार्ड देखें तो इमोशनली लो फील कर रहे हैं और कहीं देखिए आपकी राशि भी आपको यही कह रही है कि जो आपका रियल सेल्फ है, एक्शन लेना और you know गोल पे फोकस करना, उसके लिए एफर्ट करना, उस वाली एनर्जी में आप ज़्यादा रहें। और इसके हिसाब से all shades of red, maroon, rust आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था एरीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Taurus आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है पोस्टपोनमेंट। पोस्टपोनमेंट के लिटरल मीनिंग को देखें तो डिले की बात करता है, चीज़ों के देरी से होने की या फिर मिलने की बात करता है। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है, सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए हो सकता है कि आप कहीं जा रहे हैं, आपकी फ़्लाइट डिले हो गई, आपकी ट्रेन डिले हो गई। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई आउटकम, कोई रिजल्ट आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं, आपको इस वीक नहीं मिल रहा है। कुछ के लिए हो सकता है कि बड़ा ही स्लो तरीके से चीज़ें आगे बढ़ रही हैं। तो देखिए जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहा कहीं ओवरऑल के लिए चीज़ें पोस्टपोन होती हुई दिख रही हैं, डिले होती हुई दिख रही हैं। कुछ Taurus के लिए ये भी हो सकता है कि आप ही बहुत एक लेज़ी सी या फिर लो एनर्जी में हैं, जहाँ पे एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट मिसिंग रहती हुई दिख रही है जो भी आप कर रहे हैं, और इसीलिए यहाँ पर कोई भी और रीज़न हो सकता है। आप बहुत एक्टिवली चीज़ों में खुद को इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं, पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं, आप किसी लेवल पे चीज़ों से विड्रॉ कर रहे हैं, बैक सीट ले रहे हैं और चीज़ों को अच्छे से समझना चाह रहे हैं आगे बढ़ने से पहले। अब फिर से कहूँगी, जो भी मेरे माइंड में आया मैंने कहा, कहीं ओवरऑल के लिए ये वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में एक पैसिव सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। या तो कोई खास एक्टिविटी हो नहीं रही है, या फिर किसी खास एक्टिविटी में आप इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं खुद को, या फिर चीज़ें डिले हो रही हैं, कुछ भी हो सकता है। और this is not a negative card, तो कुछ भी गलत नहीं होता हुआ दिख रहा है, बट यस कुछ पॉजिटिव या फिर बहुत ग्रेट भी इस वीक नहीं रहता हुआ दिख रहा है।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए क्रिएटर का कार्ड है और इस कार्ड की वाइब भी आप देखें, बहुत ज़बरदस्त एक एनर्जी, बहुत ज़बरदस्त एक you know enthusiasm, excitement सा रहता हुआ दिख रहा है। फायर साइन है, फायर कहीं एनर्जी लेवल्स को ही रिप्रेजेंट करती है और कुछ ऐसा ही इस वीक आप लोगों के लिए पर्सनल फ्रंट के लिए रहता हुआ दिख रहा है। क्रिएटर के लिटरल मीनिंग को देखें तो किसी चीज़ को क्रिएट करना। अब फिर से जनरल रीडिंग है, सबके लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा, लेकिन ओवरऑल के लिए अगर हम देखें तो पर्सनल फ्रंट में जो भी हो रहा है या फिर जो भी आप कर रहे हैं, बहुत आप उसको एंजॉय करते हुए दिख रहे हैं। एक रिस्क टेकिंग एबिलिटी आपके लिए रहती हुई दिख रही है, यानी कि आप किसी भी चीज़ से डर नहीं रहे हैं, आप किसी भी चीज़ से घबरा नहीं रहे हैं, बिंदास होके जो भी कहना चाहते हैं, जो भी करना चाहते हैं उसके लिए एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं, अपने गोल मकसद की तरफ आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं और बहुत एक फिर से मैं कहूँगी एंथुजियाज्म एक्साइटमेंट रहता हुआ दिख रहा है। जहाँ प्रोफेशनल फ्रंट में हमने देखा कि एंथुजियाज्म एक्साइटमेंट मिसिंग रह रहा है, वहीं पर्सनल फ्रंट में काफ़ी ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है। क्योंकि यहाँ पे मेल फिगर हैं तो हो सकता है कि कोई you know आपके पर्सनल फ्रंट में मेल फिगर हैं या फिर फीमेल हैं जिनके मैस्कुलिन एनर्जीज हैं, वो बहुत सपोर्ट कर रहे हैं और वो एक रीज़न है इन्हीं एनर्जीज़ के लिए, इन्हीं एक you know enthusiasm excitement के लिए। तो ओवरऑल के लिए पर्सनल फ्रंट काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए द रिसेप्टिव का कार्ड है। और देखिए रिसेप्टिव का कार्ड कहीं एक पैसिव एनर्जीज की बात करता है और कहीं पेशेंस यानी कि सब्र भी रखने की बात करता है। कितनी बारी होता है ना कि हम इतना ज़्यादा एक्शन लेने पे फोकस कर रहे होते हैं कि हम पॉज लेके समझते भी नहीं हैं या समझना भी नहीं चाहते हैं कि एक्चुअली में हमारा एक्शन होना क्या चाहिए, हम राइट डायरेक्शन में एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं या नहीं ले रहे हैं। और कभी-कभी थोड़ा सा पॉज लेकर इंट्रोस्पेक्टिव एनर्जीज में रहना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, थोड़ा सा you know एक रिसीविंग एनर्जीज में रहना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि कितनी बारी हम बड़े ही गिविंग वाली एनर्जीज में होते हैं, हम उसके लिए भी कर दें, हम इनके लिए भी कर दें, और हम देने वाली एनर्जीज में अगेन मैं कहूँगी इतना ज़्यादा होते हैं कि हम खुद के ऊपर हार्ड हो जाते हैं या फिर हम कहीं रिसीविंग वाली एनर्जीज को ब्लॉक करते हैं। तो I don't know आपकी लाइफ में क्या हो रहा है, बट ये कार्ड आपको गाइडेंस दे रहा है कि एक रिसेप्टिव वाली एनर्जीज में रहें। अगर बहुत ज़्यादा गिविंग हो रहे हैं तो इस वीक थोड़ा सा you know receiving वाले भी मोड में रहें, यानी कि अपने आप को बोलें कि भाई मुझे लेना भी है, क्योंकि गिविंग एंड रिसीविंग का बैलेंस ही एक आइडियल सिचुएशन होता है। बहुत एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं तो थोड़ा सा पॉज लेकर इंट्रोस्पेक्टिव एनर्जीज में रहें, चीज़ों को और ज़्यादा समझें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Virgo साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of beige and brown आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए जेमिनीज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है लेजीनेस। लेजीनेस के लिटरल मीनिंग को देखें तो आलस की बात करता है, लेकिन यहाँ पर ये कार्ड उस आलस की बात नहीं कर रहा है जहाँ पर हमारा मन नहीं कर रहा होता है काम करने का, हम बड़े डीमोटिवेटेड होते हैं, हमारा मन करता है कि बस हम you know लेटे रहें या फिर हम कोई भी काम ना करें। वो लेजीनेस ये कार्ड नहीं रिप्रेजेंट कर रहा है। इस कार्ड को अगर आप देख पा रहे हैं तो जो फिगर है वो बीच के किनारे बैठे हुए हैं और बहुत ही कंफर्टेबल सी चेयर में बैठे हुए हैं, आसपास खाने पीने का सामान है, तो कहीं you know एक फ़न मज़ा मस्ती वाली लेजीनेस होती है, वो ये कार्ड रिप्रेजेंट करता है। और आपके प्रोफेशनल फ्रंट में इस वीक कुछ ऐसा ही रहता हुआ दिख रहा है जहाँ पे आपको कोई बहुत ज़्यादा फिजिकल वर्क नहीं करना है या फिर जो भी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हो रहा है, कहीं ईटिंग ड्रिंकिंग मेरी मेकिंग हो रही है। अब रीजंस, सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस सब जेमिनीज के लिए डिफर करेंगे। कभी-कभी होता है ना कि किसी हमारे कोलीग ने या फिर हमने कोई कोई चीज़ अचीव करी और हम अपने कोलीग्स को, कोवर्कर्स को पार्टी देना चाह रहे हैं, तो वो वाली एक फ़न मज़ा मस्ती हो सकती है। कभी-कभी हमारी मीटिंग्स रेस्टोरेंट्स में होती हैं, खाने पीने वाली जगह में होती हैं, जहाँ पे हम काम भी कर रहे होते हैं, हमारा you know एक ईटिंग ड्रिंकिंग भी हो रही होती है और कहीं you know एक फ़न मज़ा मस्ती भी हो रही होती है। तो जो भी दो तीन चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने आपको कहा, कहीं इसी तरीके की एक फ़न मज़ा मस्ती रहती हुई दिख रही है। यानी कि आप काम तो कर रहे हैं लेकिन साथ ही साथ इंजॉयमेंट भी हो रही है, साथ ही साथ you know एक रिलैक्स्ड तरीके से आप चीज़ों को कर रहे हैं, कोई टेंशन नहीं है, कोई प्रेशर नहीं है, अपनी स्पेस से कर रहे हैं, अपने you know pace से कर रहे हैं, तो कहीं इस तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं और ओवरऑल के लिए एक हैप्पीनेस जॉय भी रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए सक्सेस का कार्ड है। सक्सेस तो देखिए सक्सेस ही है और जो भी आप चीज़ के लिए पीछे एफर्ट कर रहे थे, बहुत ज़्यादा अगर कोशिश कर रहे थे, तो इस वीक उसका एक पॉजिटिव आउटकम आपको मिलता हुआ दिख रहा है, एक पॉजिटिव रिजल्ट आपको मिलता हुआ दिख रहा है। कहीं जो भी लोग आपके आसपास हैं आपको अप्रिशिएट करते हुए दिख रहे हैं, आपके एफर्ट्स को रिकॉग्नाइज करते हुए दिख रहे हैं। हो सकता है कि इस वीक आप लाइमलाइट में रहें, यानी कि जो भी अगेन मैं कहूँगी लोग आपके आसपास हैं, आपके पर्सनल फ्रंट में, उनकी तरफ से काफ़ी एक अटेंशन मिलती हुई दिख रही है, उनकी तरफ से काफ़ी एक you know आपके लिए अप्रिसिएशन रहती हुई दिख रही है और आप इस चीज़ को एंजॉय करते हुए दिख रहे हैं। लेकिन थोड़ा सा ख्याल रखें कि कहीं एक एरोगेंट वाली एनर्जीज में ना आ जाएं, क्योंकि जब हमें लोग अप्रिशिएट कर रहे होते हैं, हमारे एफर्ट्स को रिकॉग्नाइज कर रहे होते हैं, तो थोड़ा सा एक गुरूर आ जाता है। गुरूर किसी लेवल पे आना या फिर एक you know गर्वित होना बहुत अच्छी बात होती है, लेकिन गुरूर जब आता है तो फिर वो नुकसान करता है हमारा, उस टाइम हम नहीं रियलाइज़ कर पा रहे होते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल रखें। अदरवाइज़ देखिए सक्सेस कार्ड के लिए कुछ ज़्यादा कहने की ज़रूरत नहीं है। It means कि जो भी आप चाह रहे हैं कहीं उसके लिए एक पॉजिटिव सर्कमस्टांसेस, पॉजिटिव सर्कमस्टांसेस तो मैं नहीं कहूँगी, लेकिन पॉजिटिव एक माहौल रहता हुआ दिख रहा है, एक फर्टाइल कंड्यूसिव माहौल रहता हुआ दिख रहा है, जहाँ पे या तो आपको तुरंत ही एक पॉजिटिव आउटकम मिल रहा है या फिर आपको ऐसा लग रहा है कि यस ये काम हो जाएगा, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। तो ओवरऑल ही ये वीक चाहे वो आपका प्रोफेशनल फ्रंट हो या पर्सनल फ्रंट हो, काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से फैमिली का कार्ड है। अब देखिए जो लोग हमारे प्रोफेशनल फ्रंट में हमारे साथ काम करते हैं वो हमारी प्रोफेशनल फैमिली होते हैं, और जो पर्सनल फ्रंट में हमारे लव्ड वंस, क्लोज वंस होते हैं वो भी हमारी फैमिली जैसे होते हैं। तो हो सकता है कि अपनी फैमिली पे आप ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, वो चाहे आपका प्रोफेशनल फ्रंट हो या पर्सनल फ्रंट हो, या फिर ये कार्ड कह रहा है कि कहीं एक बैलेंस मेंटेन करें और जो भी बहुत आपके क्लोज वंस हैं जो आपके लिए हमेशा खड़े हुए हैं, खड़े हुए इन द सेंस कि आपको हमेशा सपोर्ट करते हैं, उनको ज़रूर आप प्रायोरिटाइज़ करें जो भी आप कर रहे हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए विस्ता का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of yellow and orange इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा संडे एंड थर्सडे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैंसेरियंस आप लोगों के लिए देखें ये कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है पार्टिसिपेशन। पार्टिसिपेशन का कार्ड बहुत एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट की बात करता है, कहीं टीम वर्क में चीज़ों के करने की या होने की बात करता है, और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट के लिए रहता हुआ दिख रहा है। यानी कि जो भी आप काम कर रहे हैं बहुत मोटिवेटेड रहते हुए दिख रहे हैं। हो सकता है कि बहुत टाइम से कोई चीज़ आप डिज़ायर कर रहे थे, कोई आउटकम इनफैक्ट मैं कहूँगी आप डिज़ायर कर रहे थे वो आपको मिल रहा है, या फिर आपको ऐसे लग रहा है कि अब इस चीज़ को आप अचीव कर लेंगे। और अगेन जो भी काम आप कर रहे हैं, कहीं जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, उनकी तरफ से बहुत एक सपोर्टिव एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। या फिर कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आप you know अपने टीम मेंबर्स के साथ या you know colleagues को वर्कर्स के साथ मिलकर कोई काम करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। पॉजिटिव चेंजेस भी इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह सकते हैं।
अब ये जनरल रीडिंग है तो ये पॉजिटिव चेंजेस सबके लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए हो सकता है कि change of place, change of residence, change of office, change of team, change of job या तो हो रहा है या फिर इसी से ही रिलेटेड कोई तो पॉजिटिव एक्टिविटी इस वीक रह रही है और बहुत you know एक इन्वॉल्वमेंट आपकी रहती हुई दिख रही है और इसी इन्वॉल्वमेंट के लिए या फिर जो भी आपके एफर्ट्स हैं आपको एक अप्रिसिएशन, रिकग्निशन भी मिलती हुई दिख रही है। ऑल इन ऑल ये वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट के लिए काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए रिसेप्टिविटी का कार्ड है। और सबसे पहली चीज़ देखिए, रिसेप्टिविटी का कार्ड रिसीविंग वाली एनर्जीज की बात करता है। कितनी बारी होता है ना रिलेशनशिप्स में या फिर जो भी चीज़ हम चाहते हैं उसको लेकर हम बहुत एक्शंस लेते हैं, हम बहुत इनिशिएटिव लेते हैं, हम बड़ा एफर्ट करते हैं या फिर हम बड़े गिविंग हो जाते हैं और इन द प्रोसेस हम भूल जाते हैं कि जो भी हम काम कर रहे हैं उसमें बैलेंस ही आइडियल सिचुएशन है। यानी कि अगर हम बहुत गिविंग हो रहे हैं तो हमें रिसीव भी करना आना चाहिए। अगर हम बहुत एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं तो टाइम टू टाइम हमें पॉज करके खुद से पूछना चाहिए जो भी एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं वो राइट डायरेक्शन में है, राइट है या नहीं है। और इस वीक कहीं ये कार्ड इसी चीज़ की आपको याद दिलाता है कि थोड़ा सा आपने पॉज लेना है, थोड़ा सा आपने रिसीविंग वाली एनर्जीज में रहना है। बहुत सारे कैंसेरियंस के लिए हो सकता है कि आप ऐसी ही एनर्जीज में हैं, जो नहीं हैं उनके लिए ये कार्ड एक रिमाइंडर है। और कहीं रिसेप्टिविटी का कार्ड चीज़ों को लेकर, लोगों को लेकर काफ़ी इमोशनल होने की, काफ़ी सेंटिमेंटल भी होने की बात करता है। तो जो भी आपके पर्सनल फ्रंट में हो रहा है, कहीं you know उसमें इमोशंस इन्वॉल्व होते हुए दिख रही हैं, सेंटिमेंट्स इन्वॉल्व होते हुए दिख रहे हैं, या तो आप बहुत इमोशनल होकर चीज़ों को देख रहे हैं, डील कर रहे हैं और बहुत एक लव केयर, प्यार मोहब्बत किसी खास इंसान को लेकर या फिर अपने क्लोज वंस, लव्ड वंस को लेकर महसूस कर रहे हैं। अब देखिए वो हमेशा ही हम महसूस कर रहे होते हैं, लेकिन कभी-कभी इस चीज़ का एहसास हमें बहुत ज़्यादा होता है या फिर इस चीज़ को लेकर हम एक्सप्रेसिव बहुत ज़्यादा होते हैं। तो ये उनमें से एक हफ्ता है जहाँ पे आप ज़्यादा एक्सप्रेसिव हो रहे हैं या फिर ज़्यादा इस चीज़ को महसूस कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी लव्ड वन से आपको बहुत एक लव केयर मिल रही है या फिर वो बहुत एक्सप्रेसिव हो रहे हैं अपनी फीलिंग्स को लेकर। तो कहीं रिलेशनशिप्स इस वीक आपके पर्सनल फ्रंट में फोकस रहता हुआ दिख रहा है। और अगर हम गाइडेंस के हिसाब से देखें तो कार्ड आपको कहता है थोड़ा सा रिसीविंग वाली एनर्जीज में रहें और कुछ के लिए जैसे कि मैंने अभी कहा आप अपने आप से ही ऐसी ही एनर्जीज में रहना चाह रहे हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए द कॉल्ड्रन का कार्ड है। और देखिए कॉल्ड्रन का कार्ड कहीं स्पिरिचुअल रिन्यूअल की बात करता है, कहीं you know एक इनर जो एक हमारे अंदर पोटेंशियल होती है, जो एक स्ट्रेंथ होती है, जो बहुत ज़बरदस्त एक कैपेबिलिटीज़ हमारे अंदर होती हैं उनको जानने की बात करता है। यानी कि जो भी आप काम कर रहे हैं एक फुल फेथ अपने ऊपर रखें कि भाई आप कर सकते हैं, आपके अंदर वो पावर है, आपके अंदर इनफैक्ट मैं कहूँगी वो मैजिकल पावर है। और हम सब लोग हैं ही मैजिकल बीइंग्स। हम जब तक मिरर में अपनी फिजिकल बॉडी को देखते हैं हमें एहसास नहीं होता है, क्योंकि एक्चुअली में we are not the body, we are the soul. और सोल सुप्रीम सोल का हिस्सा है तो उसके अंदर तो है ही मैजिकल एनर्जीज। तो इस मैजिकल एनर्जीज का एहसास रखें, यानी कि रियलाइजेशन रखें that you are a soul and you have all the power to achieve anything and everything that you want. तो अगेन इस चीज़ की रियलाइजेशन में इस वीक ज़रूर रहें। वैसे तो हमेशा ही रहना चाहिए, बट इस वीक आप लोगों के लिए गाइडेंस है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए सैटर्न ग्रह का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue, indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लियोज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है बियॉन्ड इल्यूजन। बियॉन्ड इल्यूजन का कार्ड एक दो चीज़ें कहता है। कुछ लियोज के लिए हो सकता है कि किसी भी चीज़ को लेकर एक भ्रम में आप रह रहे हैं। वह ऐसे भ्रम में रह रहे हैं मतलब सच से, रियलिटी से आप वाकिफ़ नहीं हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि आप सच रियलिटी को जानना ही नहीं चाह रहे हैं, बस आपने अपने मन में सोच लिया कि यही सच है, यही रियलिटी है, और इस सिनेरियो में आपका ये भ्रम टूटता हुआ दिख रहा है। यानी कि आपने जिस भी चीज़ को सच माना हुआ है वो कहीं सच नहीं है, और फिर से कहूँगी रियलिटी से आप वाकिफ़ होते हुए दिख रहे हैं। अब कुछ के लिए ये बहुत एक अवेकनिंग हो सकती है और कुछ के लिए थोड़ा सा हर्टफुल रह सकता है। और दूसरी चीज़ ये कार्ड कहता है कि जितना आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं, जितनी आपकी उम्मीदें हैं, चीज़ें उससे भी ज़्यादा होती हुई दिख रही हैं। और यहाँ पे भी कुछ के लिए पॉजिटिव रह सकता है, कुछ के लिए नेगेटिव रह सकता है। तो सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेगा, लेकिन जो भी चीज़ को लेकर अगेन एक भ्रम है उससे आप बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं, कहीं आप रियलिटी से, सच से वाकिफ़ होते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए कितनी बारी ये हमें हर्ट करता है, कितनी बारी एक अवेकनिंग होती है, लेकिन दोनों ही सिनेरियो में सच से वाकिफ़ होना ही एक आइडियल सिचुएशन है, क्योंकि जब तक हम सच को नहीं जान रहे हैं, जब तक हम सच को नहीं समझ रहे हैं, एक टेम्प्रेरी हैप्पीनेस तो रहती है, लेकिन लॉन्ग टर्म हैप्पीनेस नहीं रह पाती है। कभी-कभी हमें हर्टफुल तरीके से सच पता लगता है, जो कि थोड़ी देर के लिए हमें परेशान भी करता है, बट अल्टीमेटली ये हमें एक पॉजिटिव एनर्जी की तरफ या फिर एक हैप्पीनेस की तरफ लेकर जाता है। तो देखिए फिर से कहूँगी सिचुएशन सबके लिए डिफर करेगी, लेकिन इस तरीके की एनर्जीज रह सकती हैं।
और दूसरा जो मैंने आपको मीनिंग बताया कि जितनी आपने उम्मीद करी है, जो आपकी एक्सपेक्टेशंस हैं, उससे भी ज़्यादा होती हुई दिख रही हैं। अब अगर पॉजिटिव है, यानी कि आपने उतना प्रॉफिट नहीं एक्सपेक्ट किया, उससे ज़्यादा आपको हो रहा है तो आप बड़े खुश होंगे। लेकिन कोई नेगेटिव चीज़ है, यानी कि जो आप नहीं चाह रहे हैं, उसमें आपने जितनी उम्मीद करी उससे ज़्यादा होगा तो थोड़ा सा आप परेशान हो सकते हैं। ये Weekly रीडिंग है तो बहुत बड़ा कुछ भी नहीं होगा, चाहे वो अच्छा हो या नेगेटिव हो, छोटा मोटा ही रहता हुआ दिख रहा है, इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कॉम्प्रोमाइज़ का कार्ड है। बहुत ही क्लियरली ये कार्ड कहता है कि जो भी आपके पर्सनल फ्रंट में हो रहा है, कहीं थोड़े से एडजस्टमेंट्स, थोड़े से कॉम्प्रोमाइजेज आपको करने पड़ सकते हैं। अब देखिए सिचुएशन सर्कमस्टांसेस यहाँ पर भी सब लियोज के लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए हो सकता है कि you know relationship में आपको छोटे मोटे कॉम्प्रोमाइजेस करने पड़ रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई एक आउटकम, कोई एक रिजल्ट आप एक्सपेक्ट कर रहे थे, आपको हंड्रेड परसेंट नहीं मिल रहा है। थोड़ा सा चीज़ें आपके हिसाब से हो रही हैं, थोड़ा सा चीज़ें आपके हिसाब से नहीं हो रही हैं। ये कार्ड कहीं फिफ्टी फिफ्टी भी चीज़ों के होने की बात करता है, यानी कि अगेन पूरी तरीके से चीज़ें आपके तरीके से नहीं हो रही हैं, पूरी तरीके से जैसे आप चाह रहे हैं उस तरीके से आपको चीज़ें नहीं मिल रही हैं। नटशेल में छोटे मोटे कॉम्प्रोमाइजेस, छोटे मोटे एडजस्टमेंट्स इस वीक आपको करने पड़ सकते हैं। और देखिए अगर आप थोड़ा सा पॉज करके लाइफ को देखें, life is a beautiful compromise. इस पूरी ही दुनिया में एक भी ऐसा इंसान नहीं है जिसकी लाइफ में सब कुछ उसी के हिसाब से हो रहा हो। और देखिए यही एक हार्डकोर रियलिटी है। और जब इस चीज़ को हम समझ लेते हैं, एक्सेप्ट कर लेते हैं, तो जब हमें छोटे-मोटे कॉम्प्रोमाइज़ करने पड़ते हैं हम परेशान नहीं होते हैं, क्योंकि कभी चीज़ें हमारे तरीके से होती हैं, कभी यूनिवर्स के तरीके से होती हैं, कभी फिफ्टी परसेंट हमारे तरीके से, फिफ्टी परसेंट यूनिवर्स या फिर सर्कमस्टांसेस सिचुएशंस की तरफ से होती हैं। और इस वीक वो फिफ्टी फिफ्टी वाली सिचुएशन ज़्यादा आपके लिए रहती हुई दिख रही है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए द मैरिंग मेडन का कार्ड है। I don't know इस कार्ड को कितना देख पा रहे हैं। इस कार्ड में जो फिगर है वो चेन से जकड़ी हुई हैं और अभी हमने पर्सनल फ्रंट में देखा कि कुछ कॉम्प्रोमाइजेज, एडजस्टमेंट्स आपको करने पड़ सकते हैं और ये कार्ड आपको एडवाइस करता है कि आप एडजस्टमेंट कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को ना आप कॉम्प्रोमाइज़ करें, अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को ज़रूर आप मेंटेन करें। और एक you know thin line हमेशा हमें ड्रॉ करनी चाहिए। कॉम्प्रोमाइज़ करना बड़ी अच्छी बात है, लेकिन इतना भी ना कर दें कि भाई आप ही करते जा रहे हैं और सामने से कुछ नहीं हो रहा है, स्पेसिफिकली अगर रिलेशनशिप्स में ऐसा रह रहा है। नटशेल में इस कार्ड का मतलब यही है कि अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को बनाए रखें, उसको लेकर आप कॉम्प्रोमाइज़ ना करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Gemini साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए वर्गोज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है गाइडेंस। गाइडेंस के लिटरल मीनिंग को देखें तो किसी से सलाह एडवाइस लेने की या फिर किसी को सलाह एडवाइस देने की बात करता है। और ब्रॉडर लेवल के लिए कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए हो सकता है कि जिस भी चीज़ पे आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में फोकस कर रहे हैं, या मैं ऐसा भी कह सकती हूँ जिस भी वर्क पे आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में फोकस कर रहे हैं, आप you know और लोगों से उसके बारे में डिस्कशंस कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं टू अंडरस्टैंड कि भाई कैसे आप इसको फर्दर लेकर जा सकते हैं। अगेन देखिए, मैंने आपको सिर्फ और सिर्फ एग्जाम्पल दिया है। कुछ के लिए हो सकता है लिटरली ही आप किसी से काउंसलिंग ले रहे हैं या फिर जो भी काम आप कर रहे हैं आप सबसे पूछ के, सबकी सलाह लेके और सबको साथ लेकर चल रहे हैं। और कहीं you know ऐसा ही आपके साथ भी हो सकता है कि कोई आपके प्रोफेशनल फ्रेंड में कुलीग हैं, कोवर्कर हैं, वो आपसे बहुत एडवाइस ले रहे हैं, सलाह ले रहे हैं, आपसे पूछ के या फिर आपसे चीज़ों को समझ के आगे बढ़ रहे हैं। अब देखिए, फिर से कहूँगी, ये मैंने सिर्फ और सिर्फ एग्जाम्पल दिया है, सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर कर सकते हैं। ये कार्ड कहीं कॉन्क्रीट लेवल पे डिस्कशंस, इंटरैक्शंस, एडवाइस, सलाह, गाइडेंस लेने की बात करता है और किसी ना किसी लेवल पे कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। क्योंकि ये मनी का भी कार्ड है तो कहीं मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से भी रिलेटेड या तो आपको गेन, फ़ायदा हो रहा है, एक स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी आप महसूस कर रहे हैं, या फिर कैसे फाइनेंशियल स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में आए, कैसे आप अपने फाइनेंशियल गोल्स को अचीव करें, फाइनेंशियल फ्रीडम को अपने प्रोफेशनल फ्रंट के थ्रू अचीव करें, आप उस पर फोकस कर रहे हैं। और <clears throat> यस, ऑल इन ऑल ये वीक काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए लेटिंग गो का कार्ड है। अब लेटिंग गो के भी लिटरल मीनिंग को देखें तो किसी चीज़ को, सिचुएशन को, सर्कमस्टांसेस को या इंसान को, या अगेन कहूँगी कोई भी चीज़ हो सकती है, उसको let go करने की बात करता है। यहाँ पे बिहेवियर भी हो सकता है, आदत भी हो सकती है, जगह भी हो सकती है, जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आती जा रही हैं मैं कह रही हूँ। ये कार्ड कहता है या तो आप let go कर रहे हैं, अगेन कोई सिचुएशन हो सकती है, सर्कमस्टांसेस हो सकते हैं, इंसान हो सकता है, जगह हो सकती है, बिहेवियर, आदत, कोई भी चीज़ हो सकती है, या फिर आपको करने की ज़रूरत पड़ रही है, या you know ऐसी वाली एक एनर्जीज हैं इस वीक। और एक चीज़ का ख्याल रखें, ये आपकी पूरी ज़िंदगी की रीडिंग नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ इस वीक की रीडिंग है। तो इस वीक या तो ऐसे सिचुएशन सर्कमस्टांसेस हो रहे हैं या फिर आपको ऐसी एनर्जीज में रहने की ज़रूरत है और हो सकता है आप नहीं रह पा रहे हैं, लेकिन you know ऐसा करना पड़ रहा है आपको। अब देखिए एग्जाम्पल मैं आपको दूंगी, जैसे होता है ना, हम किसी लव्ड वन को बड़ा कन्विंस कर रहे होते हैं, हमारे पेरेंट्स होते हैं उनको हम अपनी सेहत का ध्यान रखने के लिए बड़ा कन्विंस कर रहे होते हैं, या बच्चों को हम बड़ा परस्यू कर रहे होते हैं, भाई पढ़ लो, करियर पे फोकस कर लो।
या किसी लव्ड वन से रोमांटिक रिलेशनशिप में अटेंशन चाह रहे होते हैं और उसके लिए उनको बहुत कन्विंस कर रहे होते हैं। अगेन मैंने आपको एग्जाम्पल दिए हैं और <clears throat> ओवर ही हमारी तरफ से एक एफर्ट हो जाता है या कन्विंसिंग वाली एनर्जीज हो जाती हैं। तो उस सिनेरियो में ये कार्ड कहता है कि थोड़ा सा पॉज लें, थोड़ा सा उनको इस वीक के लिए let go करें। मैं ये नहीं कह रही हमेशा के लिए उनको let go कर दें, बट येस इस वीक आप इन एनर्जीज़ को let go करें, अपने ऊपर फोकस करें। बहुत रिजिड फिक्सेटेड किसी चीज़ को लेकर हो रहे हैं तो फिर से कहूँगी फ्लेक्सिबिलिटी रखें और जितना ऐसी एनर्जीज़ में रहेंगे उतना इस वीक को आप बेहतर करेंगे। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए इंक्रीज़ का कार्ड है। और देखिए इंक्रीज़ का कार्ड कहीं शेयरिंग की बात करता है, रीपिंग रिवॉर्ड्स की बात करता है, अबंडेंस की बात करता है, फर्टाइल ग्राउंड की बात करता है। तो यहाँ पे देखिए गाइडेंस का कार्ड आपको यही कह रहा है कि इन एनर्जीज़ में अगर आप रहे, जो भी प्रोफेशनल पर्सनल फ्रंट की एनर्जीज़ हैं, तो आप एक अबंडेंट एनर्जीज एक्सपीरियंस करेंगे, एक इंक्रीज आप जो भी चाह रहे हैं उस चीज़ के लिए एक्सपीरियंस करेंगे। अगर मैं पर्सनल फ्रंट के लिए देखूं तो मैंने कहा थोड़ा सा लेटिंग गो वाली एनर्जीज में रहेंगे, तो ये एक इंक्रीज जो भी आप चाह रहे हैं उसमें लेकर आएगा। When I से इंक्रीज मतलब एक अबंडेंट, एक पॉजिटिव एनर्जीज लेकर आएगा और ये कहीं एक फर्टाइल ग्राउंड क्रिएट करेगा जिससे कि जो आप चाह रहे हैं उसको अचीव कर पाएंगे। और प्रोफेशनल फ्रंट में थोड़ा सा गाइडेंस लेके, एडवाइस लेके, सलाह लेके आप चीज़ों को करेंगे तो ये हेल्प करेगा आपको आपके गोल को अचीव करने में। एंड Astrology से आप लोगों के लिए कैप्रिकॉन का कार्ड है और इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था वर्गोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लिब्राज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है न्यू विजन। न्यू विजन के लिटरल मीनिंग को देखें तो इस वीक हो सकता है कि अपने प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड कुछ नया विजन आप क्रिएट करना चाह रहे हैं। हो सकता है आपको ऐसा लग रहा हो कि भाई पुराने तरीके से, पुराने you know एक स्टाइल से बहुत टाइम तक आपने चीज़ें करी, अब थोड़ा सा नए तरीके से चीज़ों को डील करना है, नए एक परसेप्शन से या फिर नए नज़रिए से चीज़ों को देखना है। और देखिए कभी-कभी ये चीज़ बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होती है, स्पेसिफिकली जब हम बहुत रिजिड होते हैं या फिर बहुत लकीर के फ़कीर बनकर चल रहे होते हैं। और अगर ऐसा आप नहीं कर रहे हैं तो यहाँ पर ये कार्ड आपको गाइडेंस दे रहा है, एडवाइस दे रहा है कि थोड़ा सा हट के आप चीज़ों को करें, थोड़ा सा out of the box thinking रखें और कहीं you know जिस भी तरीके से आप चीज़ों को देख रहे हैं, परसीव कर रहे हैं, उसको भी थोड़ा सा आप बदलें।
ऐसा करेंगे आप देखेंगे कि अनलिमिटेड ऑप्शंस आपके सामने हैं। I don't know इस कार्ड को आप कितना देख पा रहे हैं। इस कार्ड में जो फिगर हैं वो बंद लिफाफे में से बाहर निकल रहे हैं और उनका पोस्चर आप देखें एकदम से जैसे एक एक्सपेंशन वाली एनर्जीज हैं और इसी चीज़ की गाइडेंस आपको ये कार्ड भी दे रहा है। हो सकता है अगेन मैं कहूँगी बहुत सारे लिब्राज ऐसी एनर्जीज में हैं जहाँ पर जो भी वो कर रहे हैं या फिर मैं कहूँगी जो भी लिमिटेशंस, रिस्ट्रिक्शंस आपने अपने लिए लगाई हुई हैं, आप उनसे खुद को बाहर निकालना चाह रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल, कितनी बारी मन ही मन हम सोचने लगते हैं कि भाई ये तो हम कर ही नहीं सकते हैं, ये तो पॉसिबल ही नहीं है, ये तो you know हमारी कैपेसिटी में ही नहीं है, या फिर हम इस चीज़ के लिए केपेबल नहीं हैं। तो इसी थिंकिंग से अपने आप को बाहर निकालना है और कहीं फिर से कहूँगी चीज़ों को डिफरेंट नज़रिए से भी देखने की कोशिश करनी है। और ऐसा करेंगे तो इस वीक को बहुत ग्रेट करेंगे, बहुत अच्छा करेंगे। और अगर ऐसा नहीं करेंगे तो फिर जितना आप अचीव कर सकते हैं उस लेवल पे आप नहीं अचीव करेंगे, थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए थंडरबोल्ट का कार्ड है। थंडरबोल्ट का कार्ड सडनली किसी भी सफोकेटिंग सिचुएशन से बाहर निकलने की बात करता है और इस सिनेरियो के हिसाब से देखें तो हो सकता है कि सडन अनएक्सपेक्टेड चेंजेस आपके पर्सनल फ्रंट में रह रहे हैं। अब देखिए ये Weekly रीडिंग है, Weekly रीडिंग में बहुत कुछ मेजर नहीं होता है, इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है। तो you know sudden changes छोटी मोटी चीज़ों को लेकर इस वीक रह सकते हैं। और दूसरी चीज़ ये कार्ड कहता है कि आपको किसी चीज़ के लिए बड़ा गुस्सा आ सकता है। स्पेसिफिकली अगर बहुत टाइम से आप उस चीज़ को सप्रेस कर रहे थे, अपने अंदर रखते जा रहे थे, आप you know tolerate कर रहे थे, तो इस वीक आपको ऐसे लग सकता है कि बस इससे ज़्यादा नहीं टॉलरेट कर सकते हैं। आप उस थ्रेशोल्ड पे पहुंच सकते हैं जहाँ पे आप ब्लास्ट कर सकते हैं। When I से ब्लास्ट, तो अगर गुस्सा आपने अंदर कंटेन करा हुआ था तो वो एकदम से ब्लास्ट हो सकता है। आप बहुत गंदे तरीके से सामने वाले को कम्युनिकेट कर सकते हैं, अपने गुस्से को बाहर निकाल सकते हैं। और इसीलिए देखिए एडवाइजेबल यही होता है कि टाइम टू टाइम हम you know in energies को वेंट आउट करते रहें, स्पेशली गुस्से को, क्योंकि जब हम बहुत ज़्यादा कंटेन करते हैं तो फिर ऐसी एक सिचुएशन आ ही जाती है। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि किसी के लिए बहुत प्यार फील कर रहे हैं, अंदर ही अंदर सप्रेस करते जा रहे हैं, तो इस वीक आप नहीं कंटेन कर पा रहे हैं। तो देखिए पॉजिटिव सिनेरियो में भी ये सफोकेटिंग सिचुएशन से आप सडनली बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं, नेगेटिव भी हो सकता है। और जब भी ये कार्ड आता है मैं बोलती हूँ खास ख्याल रखें कि जो भी चीज़ का आप वेंट आउट कर रहे हैं वो तरीका सही हो, क्योंकि हम ऐसा कर तो लेते हैं फिर बाद में हम खुद ही परेशान होते हैं, पछताते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल इस वीक आप रखें, क्योंकि फिर से कहूँगी सडन गुस्सा आ सकता है, सडन एक फ्रस्ट्रेटिंग वाली एनर्जीज बाहर निकल सकती हैं। और दूसरी चीज़ का जो आपने ख्याल रखना है, अगर आप ड्राइव करते हैं तो आपने बड़े ध्यान से ड्राइव करना है। हमेशा ही इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए, लेकिन इस वीक थोड़ा सा ज़्यादा ख्याल रखें।
एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से the wanderer का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि थोड़ा सा एक अनफेमिलियर सिचुएशंस हो सकती हैं। When I say unfamiliar मतलब आपने नहीं एक्सपेक्ट किया, कुछ ऐसा हो गया, या you know कभी-कभी हम खुद से ही बड़े हैरान हो जाते हैं कि भाई उम्मीद ही नहीं थी कि हम ऐसा उनको कह देंगे और हमने कह दिया। तो कहीं you know बहुत ही एक मैंने छोटा सा एग्जाम्पल दिया है इस तरीके की या किसी भी तरीके की एक अनफेमिलियर सिचुएशंस रह सकती हैं और थोड़ा सा आपको ऐसा लग सकता है कि एक अकेलापन है, उतना एक सपोर्ट, उतना एक you know coordination is not the right word, help भी राइट वर्क नहीं है, सपोर्ट ही मैं कहूँगी ज़्यादा अपने किसी लव्ड वन या कोवर्कर कोलीग से आप नहीं महसूस कर रहे हैं। ऐसे में अपने ऊपर फेथ रखें, अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखें, जिन गॉड को मानते हैं उन पे फेथ रखें, क्योंकि ये जो लोगों का सपोर्ट होता है ये बहुत सुपरफिशियल होता है, मैं कह सकती हूँ। अगर हम यूनिवर्स पे फेथ रखते हैं तो फिर कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ हमारे काम बन ही जाते हैं, तो इस चीज़ का भी ख्याल रखें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Taurus साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of green, yellow इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था लिब्रास आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए स्कॉर्पियोस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है टर्निंग इन, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में बहुत ज़्यादा आप चीज़ों में या फिर you know events में अपने आप को इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं, पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं। अब रीज़न इसके लिए सब स्कॉर्पियोस के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि आप हॉलीडे पे हैं, आप काम पे ही नहीं जा रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आपके प्रोफेशनल फ्रंट में बहुत ज़्यादा एक्टिविटी नहीं हो रही है, कोई बहुत you know ऐसे टारगेट्स नहीं हैं, गोल्स नहीं हैं जिनको आपको इस वीक ही अचीव करना है, और इसीलिए बहुत एक पैसिव सी एनर्जीज़ हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि पीछे आपने बहुत एफर्ट किया, बहुत मेहनत करी और इस वीक आपको ऐसे लग रहा है कि भाई थोड़ा सा तो आराम करना बनता है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप बहुत एनर्जेटिक नहीं महसूस कर रहे, कुछ के लिए हो सकता है कि मोटिवेशन उतना आपको नहीं हो रहा है, एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट कहीं कम रह रहा है। और जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहा सबके लिए डिफरेंट रीजंस होंगे, लेकिन ब्रॉडर लेवल के लिए टर्निंग इनका कार्ड कहता है कि अगेन आप बहुत ज़्यादा चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं, आपने एक बैक सीट ली हुई है, आपने एक बैक स्टेप लिया हुआ है। एंड देखिए अब रीज़न पे डिपेंड करेगा कि ये वीक आप लोगों के लिए कैसा जाएगा। अगर डिलिबरेटली you know आप थोड़ा सा ऑफ लेना चाहते हैं अपने काम से तो फिर तो ठीक ठाक जाएगा, लेकिन अगर कोई भी और रीज़न है तो थोड़ा सा आप परेशान हो सकते हैं। But this is a neutral card, तो मैं ये नहीं कहूँगी कि कुछ भी गलत हो रहा है, ख़राब हो रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कंट्रोल का कार्ड है।
अगर आप इस कार्ड को देख पा रहे हैं तो बड़े एक फिक्सेटेड रिजिड होके ये इंसान बैठे हुए हैं और ऐसी ही या तो आपकी एनर्जीज़ हैं या फिर आपके पर्सनल फ्रेंड में कोई इंसान है उनकी एनर्जीज़ हैं। अगर आपकी हैं तो आप लोगों को, सिचुएशन को, सर्कमस्टांसेस को कंट्रोल करना चाह रहे हैं, माइंड से चल रहे हैं, लॉजिकली चल रहे हैं, कहीं बहुत ही अगेन मैं कहूँगी रिजिड हो रहे हैं चीज़ों को लेकर, फ्लेक्सिबिलिटी मिसिंग रहती हुई दिख रही है, इमोशंस फीलिंग्स मिसिंग मिसिंग रहती हुई दिख रही हैं। अब यहाँ पे देखिए कुछ के लिए सिंपली ये भी हो सकता है कि आप अपने ही थॉट्स को, अपने ही किसी बिहेवियर को कंट्रोल करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है आप किसी इंसान को, या क्योंकि ये पर्सनल फ्रेंड के लिए है तो अपने किसी लव्ड वन, क्लोज वन को कंट्रोल करना चाह रहे हैं, थोड़े से डोमिनेटिंग हो रहे हैं। कुछ के लिए सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस को कंट्रोल करना चाह रहे हैं। आपको लग रहा है बस जैसे मैं चाह रहा हूँ, जैसे मैं चाह रही हूँ वैसे ही हो, बट लाइफ ऐसी नहीं होती है। लाइफ में कभी हमारे हिसाब से चीज़ें होती हैं, कभी हमारे हिसाब से नहीं होती हैं। कंट्रोल जब एक बहुत डिसिप्लिन मैनर में होता है, या फिर मैं ऐसा भी कह सकती हूँ जब कंट्रोल पॉजिटिव होता है, यानी कि आप डिसिप्लिन रख रहे हैं, आप थोड़ा सा सिस्टमैटिकली ऑर्गेनाइज होकर चीज़ें कर रहे हैं, तो बहुत अच्छी बात होती है। लेकिन जब आप ओवर you know systematic हो जाते हैं, इन द प्रोसेस आप रिजिड हो जाते हैं, आप फिक्सेटेड हो जाते हैं, आप और किसी तरीके से चीज़ों को देखना ही नहीं चाहते हैं, डील ही नहीं करना चाहते हैं, तो फिर वो कंट्रोल नेगेटिव हो जाता है। तो थोड़ा सा ख्याल रखें कि ये कंट्रोल पॉजिटिव रहे। अब पॉजिटिव कंट्रोल, देखिए आप अपने थॉट्स को, अगर नेगेटिव थॉट्स को इनफैक्ट मैं कहूँगी कंट्रोल करना चाह रहे हैं, इनफैक्ट देखिए कंट्रोल से तो नेगेटिव थॉट्स भी नहीं रुकते हैं, थोड़ा सा हमें डाइवर्ट करना पड़ता है, थोड़ा सा हमें अपने माइंड को डिविएट करना पड़ता है। तो डिसिप्लिन और जो भी मैंने अभी आपको बातें बोली उस तरीके से अगर पॉजिटिव है बहुत अच्छी बात है। अगर आपको लगे कि भाई ये कंट्रोल नेगेटिव हो रहा है, आप अभी समझ नहीं पा रहे हैं लेकिन इन द लॉन्ग रन आपको इफेक्ट करेगा, तो ज़रूर इसको चेक करके करेक्ट करें। और अगर कोई और इंसान आपको कंट्रोल कर रहे हैं तो please don't allow them. I know बहुत सारे लोग बोलेंगे मैम हम थोड़ी अलाउ करते हैं, वो कंट्रोल कर रहे होते हैं, बट अगर आप उनका कंट्रोल सह रहे हैं, बर्दाश्त कर रहे हैं, आप उसके लिए स्टैंड नहीं ले रहे हैं, तो आप उनको अलाउ कर रहे हैं। ट्रस्ट मी, ट्राई करके देखें। अगर वो आपको बियॉन्ड द पॉइंट कंट्रोल कर रहे हैं और आपको ठीक नहीं लग रहा है, take a stand for yourself. एक दो तीन चार बारी स्टैंड लेंगे अपने लिए और आप देखेंगे कि उनका बिहेवियर आपके लिए चेंज हो जाएगा। तो दोनों ही सिनेरियो में थोड़ा सा ख्याल रखें और <clears throat> ऐसा करेंगे तो ठीक, ये वीक ठीक जाएगा, और अगर नहीं करेंगे तो फिर अभी तो नहीं लेकिन आगे चल के थोड़ा परेशान हो सकते हैं। इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए द जेंटल का कार्ड है। देखिए मैं हैरान हो जाती हूँ कई बारी कि कार्ड्स कैसे you know हमें जवाब दे रहे होते हैं या फिर हमें एडवाइस दे रहे होते हैं। यहाँ पे कंट्रोल है और यहाँ पे जेंटल है, दोनों ही एकदम से ऑपोजिट हैं। तो किसी चीज़ पे एक कंट्रोल फोर्स, अब देखिए अगेन सबके लिए सर्कमस्टांसेस सिचुएशंस डिफर करेंगे, आप अप्लाई कर रहे हैं। और यहाँ पे जेंटल का कार्ड कहता है रिलैक्स भाई, चिल भाई, थोड़ा सा जेंटल रहो, थोड़ा सा you know एक बैलेंस मेंटेन करो, थोड़ा सा मैं ये नहीं कहूँगी कि आप ओवर जेंटल हो जाएं, बट ओवर कंट्रोलिंग भी ना रहें। तो ये जो अगर आप एक बैलेंस मेंटेन कर पाते हैं तो आपके लिए ये वीक बहुत अच्छा रहेगा। इनफैक्ट कार्ड्स भी आपको यही गाइडेंस भी दे रहे हैं कि थोड़ा सा सॉफ्ट अप्रोच रखें, फेथ रखें जिन भी गॉड को आप मानते हैं, यूनिवर्स पे, और इस एनर्जीज के साथ आप इस वीक ज़रूर रहें। Astrology से आप लोगों के लिए Leo साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा संडे। तो ये था स्कॉर्पियोस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए सैजिटेरियस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है माइंड। I don't know इस कार्ड को आप कितना देख पा रहे हैं। इस कार्ड में जो फिगर हैं उनके लिटरली माइंड में से धुएं निकले हुए हैं और ये कार्ड कहीं स्ट्रेस टेंशन की भी बात करता है। अब देखिए, इस चीज़ को सुन के सबसे पहली चीज़ आपने डरना नहीं है, क्योंकि आपकी पूरी ज़िंदगी की रीडिंग नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ इस वीक की रीडिंग है। Weekly रीडिंग में बहुत बड़ी चीज़ें नहीं होती हैं। और वैसे भी ये कार्ड कहता है कि आप स्ट्रेस्ड और टेंशन इस वीक हो सकते हैं अपने प्रोफेशनल फ्रंट में, बट इसलिए नहीं क्योंकि एक्सटर्नली कोई चीज़ ख़राब हो रही है, इसलिए क्योंकि आप ओवर थिंकिंग कर रहे हैं, आप ओवर एनालिटिकल हो रहे हैं, आप बहुत ज़्यादा ही चीज़ों को माइंड में बड़ा बना रहे हैं। और अगर ऐसा आप पाएँ तो इस चीज़ को ज़रूर आपने चेक करके करेक्ट करना है अगर आप चाहते हैं कि ये वीक आपका अच्छा जाए। और देखिए, अदरवाइज़ भी एक्सटर्नल फ्रंट में जो भी हो रहा है ना, वो बियॉन्ड द पॉइंट हमें परेशान नहीं कर पाता है जब तक हम उसको अपने माइंड में बुरा नहीं बनाते हैं। Everything starts and happens in the mind only. और इसीलिए शायद बुद्धा कहते भी हैं थॉट्स बिकम थिंग्स। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहली चीज़ मैं आपको यही बोलूँगी कि अपने थॉट्स को लेकर एक अवेयरनेस आप ज़रूर रखें, अपने थॉट्स की चेकिंग आप ज़रूर करें। स्पेशली you know अगर आपको लगे कि आप परेशान हो रहे हैं या किसी चीज़ को लेकर एक स्ट्रेस हो रहा है, और जैसे ही आप अपने थॉट्स की चेकिंग करेंगे आप पाएंगे कि बहुत एक नेगेटिव थॉट प्रोसेस चल रहा है या फिर फियर इनसिक्योरिटी किसी चीज़ के लिए हो रहा है, और आपने तुरंत इसको चेक करके करेक्ट करना है, यानी कि बोलना है रिकॉल, कैंसिल, डिलीट, और उसकी जगह पर नए थॉट क्रिएट करना है। क्योंकि देखिए, ये जो फियर इनसिक्योरिटी होती है ये 85% बेबुनियाद होती है, इसका कोई तत्व नहीं होता है, ये सिर्फ और सिर्फ हमारे माइंड की क्रिएशन होती है और इसी की ही वजह से हम परेशान होते हैं। अगर हम ये आर्ट सीख जाएं, यानी कि इसको चेक करके करेक्ट करना सीख जाएं, तो हमारी लाइफ में से बहुत सारी प्रॉब्लम्स ख़त्म हो जाएंगी। और इस वीक आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है और मैं तो कहूँगी कि लाइफ लॉन्ग इस चीज़ को आप प्रैक्टिस करें और आप देखेंगे आपकी लाइफ कितनी ईजी हो रही है, कितनी बेहतर हो रही है।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए हीलिंग का कार्ड है। ये तो है ही बहुत ब्यूटीफुल कार्ड। हीलिंग का मतलब बहुत एक पीस, बहुत एक सुकून आप महसूस कर रहे हैं। इस कार्ड में हीलिंग का मतलब ये है। और पीछे कोई भी चीज़ अगर आपको बॉदर कर रही थी, आप परेशान हो रहे थे, तो इस वीक बहुत बेटर फील करते हुए दिख रहे हैं। और ये कार्ड कहीं you know loved ones, close ones के साथ ज़्यादा टाइम स्पेंड करने की, उनसे ज़्यादा इंटरेक्शन करने की, या उनके लिए बहुत लव केयर भी फील करने की बात करता है, या फिर उनकी तरफ से बहुत लव केयर मिलने की भी बात करता है। और कुछ ऐसा भी आपके पर्सनल फ्रंट में रहता हुआ रह सकता है। तो देखिए ऑल इन ऑल जो भी पर्सनल फ्रंट में हो रहा है, कहीं अच्छा ही आप फील करते हुए दिख रहे हैं, या फिर कहीं एक आपकी हीलिंग होती हुई दिख रही है। कुछ अगर घाव थे, कुछ अगर हर्ट थी, कुछ अगर परेशानियां थी, तो वो कहीं ठीक होती हुई दिख रही हैं और लव्ड वंस, क्लोज वंस का सपोर्ट, साथ, प्यार, मोहब्बत आपको मिलता हुआ दिख रहा है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप अपने लव्ड वंस, क्लोज वंस के साथ, जैसे कि अभी मैंने आपको बताया, ज़्यादा टाइम स्पेंड कर रहे हैं, ज़्यादा उनके साथ ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग हो रही है, तो all in all personal front से रिलेटेड ये वीक अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए कार्ड है the taming power of the great. और ये कार्ड खासकर सेल्फ डिसिप्लिन और सेल्फ अवेयरनेस की बात करता है। और इस चीज़ के बारे में मैंने अभी आपको प्रोफेशनल फ्रंट के लिए कहा। तो देखिए ये कार्ड भी यही कह रहा है कि थोड़ा सा एक सेल्फ डिसिप्लिन रखें और सेल्फ अवेयरनेस रखें। कितनी बारी होता है ना, हम बहुत सारी चीज़ें कर रहे होते हैं, हमें उन चीज़ का एहसास ही नहीं होता है कि हम सही कर रहे हैं, हम गलत कर रहे हैं, और उस टाइम हम नहीं इस चीज़ को समझ पाते हैं, लेकिन आगे चलकर इसी की वजह से हम बहुत परेशान होते हैं। तो थोड़ा सा अगर आप एक सेल्फ अवेयरनेस में रहेंगे तो इस वीक को, या फिर मैं कहूँगी स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आप चीज़ों को और बेहतर करेंगे। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Libra साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ब्लू या फिर मैं कहूँगी ब्राइट जो भी शेड्स होते हैं वो आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था सेजिटेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैप्रिकॉर्न्स आप लोगों के लिए देखें ये कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है टोटलिटी। और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में जो भी काम आप कर रहे हैं, जो भी हो रहा है, आप बहुत कॉशियस कॉन्शियस हो रहे हैं। होता है ना कभी-कभी हमें लगता है कि भाई हमारी तरफ से कोई गलती ना हो जाए, और आपकी खुद की ऐसी एनर्जीज हो सकती हैं या फिर सर्कमस्टांसेस, सिचुएशंस ऐसे हैं जहाँ पे आपको बहुत कॉशियस कॉन्शियस होके चलना पड़ रहा है। और इसीलिए या फिर अदरवाइज भी एक टोटल इन्वॉल्वमेंट, एक टोटल पार्टिसिपेशन या फिर मैं कहूँगी टोटल फोकस कॉन्सेंट्रेशन के साथ आप चीज़ों को करते हुए दिख रहे हैं। I don't know इस कार्ड को आप कितना देख पा रहे हैं। जैसे पुराने ज़माने में सर्कस होती थी ना, तो सीलिंग पे एक दूसरे का हाथ पकड़कर आगे बढ़ते हैं, या कव्वाली सी, कव्वाली I don't know is the right word, मतलब एक उल्टी पलटी करते हैं और उसमें अगर हल्का सा भी कंसंट्रेशन बिगड़ा तो वो इंसान तबाक से नीचे गिरेगा। तो इस तरीके की एक एनर्जीज रह सकती हैं कि भाई हल्का सा भी हमने अपना फोकस हटाया या फिर हल्का सा भी हमने अटेंशन नहीं दी तो फिर इशू मसला हो सकता है। इस तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। अब रीज़न सब कैप्रिकॉन्स के लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए हो सकता है कि बहुत ज़बरदस्त कॉम्पिटिशन है या कोई भी और रीज़न हो सकता है। मुझे अभी रीज़न के एग्जाम्पल्स नहीं समझ में आ रहे हैं, बट फिर से कहूँगी ऐसी सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। This is not a negative card, but yes ये कार्ड एक कॉम्पिटिटिव स्पिरिट की बात करता है, कहीं ओवर एफर्ट या फिर इन्वॉल्वमेंट भी करने की बात करता है, थोड़ा सा चौकन्ना भी रहने की बात करता है, अलर्ट और अटेंटिव भी रहने की बात करता है, और ऐसा ही जो भी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हो रहा है आप रहते हुए दिख रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए ट्रैवलिंग का कार्ड है। अब देखिए ट्रैवलिंग का कार्ड एक दो चीज़ें कहता है। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि इस वीक आप ट्रैवल कर रहे हैं। अब ये ट्रैवल you know city, जिस सिटी में आप रहते हैं उससे बाहर विद इन द कंट्री रह सकती है, कुछ के लिए आउट ऑफ द कंट्री रह सकती है, कुछ के लिए हो सकता है कि यस सॉरी मैंने बोला within the city, within the city नहीं, मतलब एक सिटी से दूसरी सिटी में रह सकती है, या विद इन द सिटी भी बहुत ज़्यादा you know आप एक जगह से दूसरी जगह पे जा रहे हैं या आउट ऑफ कंट्री हो रहा है। अब देखिए यहाँ पर भी सबके लिए डिफ़र करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि ऐसा हो रहा है, कुछ के लिए हो सकता है कि प्लानिंग चल रही है ट्रैवलिंग से रिलेटेड, तो इस तरीके से रिलेटेड कोई भी चीज़ रह रही है। और कुछ के लिए हो सकता है कि एक शिफ्ट, एक मूवमेंट आ रहा है। स्पेसिफिकली पीछे अगर किसी भी चीज़ में आप अटका हुआ महसूस कर रहे थे, आपको ऐसे लग रहा था कि स्टक हो गए हैं, तो इस वीक सडनली चीज़ें आगे बढ़ती हुई दिख रही हैं। या फिर अगर आप पीछे एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे थे किसी भी चीज़ के लिए, किसी भी रीज़न की वजह से, इस वीक आप बहुत एक्टिव रहते हुए दिख रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि बहुत तेज़ी से चीज़ें आगे बढ़ रही हैं। तो देखिए दूसरा मतलब इस कार्ड का होता है कि एक मूवमेंट हो रही है, एक शिफ्ट हो रही है। ये मूवमेंट शिफ्ट किसी भी लेवल पे हो सकता है। मैंने एक तो आपको बताया ट्रैवलिंग, दूसरा मैंने आपको बताया ही कि स्टक एनर्जीज में से बाहर निकल रहे हैं, और तीसरा कि कुछ चेंजेस आ रहे हैं आपके पर्सनल फ्रंट में, और ये चेंजेस पॉजिटिव ज़्यादा रहते हुए दिख रहे हैं। और फिर से कहूँगी जनरल रीडिंग है तो ये चेंजेस सबके लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए आप ही का बिहेवियर हो सकता है, आप ही का सोचने का तरीका, बिलीफ सिस्टम हो सकते हैं, कुछ के लिए you know external front में चेंजेस हो सकते हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस है आप लोगों के लिए होल्डिंग टुगेदर का कार्ड है। बचपन में हम सब लोगों ने ये कहानी सुनी है जहाँ पे you know एक आदमी के पास जब एक लकड़ी होती है तो बड़ी आसानी से टूट जाती है, और जब बहुत सारी लकड़ियाँ होती हैं तो वो नहीं तोड़ पाता है। और यही शायद एका की ताकत होती है, मतलब एक साथ होने की शक्ति होती है। तो यहाँ पे होल्डिंग टुगेदर का कार्ड आपको यही मैसेज दे रहा है कि जो भी आप कर रहे हैं आप You know जितना लोगों के साथ मिलकर करेंगे, लोगों के सपोर्ट में करेंगे, उतना ज़्यादा बेहतर रहेगा। कितनी बारी होता है ना, हम लग, हम हमें ऐसा लगता है कि भाई हमें किसी की ज़रूरत नहीं, हम खुद से कर लेंगे, बट ऐसा नहीं होता है। मैं ये नहीं कहूँगी कि आप लोगों के ऊपर डिपेंडेंट हो जाएं, आपको इंडिपेंडेंटली करना है, but you know we are social animals, so हमें कहीं ना कहीं किसी ना किसी लेवल पे दूसरों की ज़रूरत पड़ी जाती है। तो इसका जो एक बैलेंस होता है वो एक आइडियल सिचुएशन होती है और इस चीज़ का ख्याल रखें या इस चीज़ को इस वीक ज़रूर मेंटेन करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए मरकुरी ग्रह का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था कैप्रिकॉन्स आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए एक बार आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है the source और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में बहुत ज़बरदस्त एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट, मोटिवेशन आप किसी खास चीज़ को लेकर या फिर ओवरऑल ही महसूस कर सकते हैं। कुछ के लिए सेल्फ की ही तरफ से ऐसी एनर्जीज हो सकती हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि आपके प्रोफेशनल फ्रंट में कुछ ऐसा हो रहा है जिसको लेकर बहुत एक एक्साइटमेंट आप महसूस कर रहे हैं। ये कार्ड कहीं नई बिगनिंग की भी बात करता है, तो किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से कोई नई बिगनिंग भी हो सकती है और कहीं ये नई बिगनिंग भी एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट लेकर आती हुई दिख रही है। आपके गोल, आपके मकसद के लिए आपको बहुत मोटिवेट करती हुई दिख रही है। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है तो ये नई बिगनिंग भी सबके लिए डिफर करेगी। कुछ के लिए हो सकता है आप नई जॉब को ज्वाइन कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है सिर्फ you know एक प्लानिंग आपके मन में चल रही है, आप उस चीज़ के बारे में सोच रहे हैं, आपको बहुत अच्छी फीलिंग हो रही है। कुछ के लिए नए काम करने का तरीका हो सकता है, कुछ के लिए नई सोच हो सकती है, नए स्टाइल, नया स्टाइल हो सकता है काम करने का, नया बिलीफ सिस्टम हो सकता है, नई जगह, नया, नया कोलीग, कोई भी नई चीज़ इस वीक रह सकती है, कोई भी नई बिगनिंग इस वीक किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से रह सकती है। ऑल इन ऑल ये वीक काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए the dream का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि पर्सनल फ्रंट में कहीं रिलेशनशिप्स, इमोशंस, फीलिंग्स काफ़ी अहम रह रही हैं। या तो आप अपने किसी लव्ड वन को लेकर बहुत लव, केयर, मोहब्बत महसूस कर रहे हैं या फिर उनकी तरफ से ऐसी एनर्जीज हैं और कहीं देखिए एक इमेजिनरी दुनिया में आप ज़्यादा रहते हुए दिख रहे हैं, एक ख्वाब आप ज़्यादा देखते हुए दिख रहे हैं। जहां हमने देखा कि प्रोफेशनल फ्रंट में आप बहुत ज़बरदस्त एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, जो भी आप चाहते हैं, वहीं पर्सनल फ्रंट में आप you know उसी से रिलेटेड एक विजन बनाते हुए दिख रहे हैं। अगेन कहूँगी ख्वाब देखते हुए दिख रहे हैं, उतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं। या मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि पर्सनल फ्रंट में जो भी आप चाह रहे हैं उसके लिए एक्शन इनिशिएटिव्स मिसिंग रहते हुए दिख रहे हैं।
अब देखिए, अगर आप विजन क्रिएट करने के प्रोसेस में हैं, यानी कि आपको लग रहा है कि पहले अच्छे से डिसाइड कर लें या फिर माइंड में सोच लें कि चाहते क्या हैं, उसके बाद एक्शन लेंगे, यानी कि आपके पास एक प्रॉपर स्ट्रेटेजी है, बहुत अच्छी बात है। लेकिन अगर बहुत टाइम से आप सिर्फ सोचते जा रहे हैं, आप सिर्फ ख्वाब देखते जा रहे हैं, आप विजन क्रिएट कर रहे हैं, आप इमेजिनरी वर्ल्ड में रह रहे हैं, आप एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं, तो प्लीज़ इस चीज़ को चेक करके ज़रूर कर, करेक्ट करें, क्योंकि कहते हैं ना, vision without action is nothing. अगर आपने ख्वाब देखा लेकिन उसके लिए आपने कुछ करा ही नहीं तो फिर उसका कोई फ़ायदा नहीं, आप कभी भी उसको नहीं अचीव कर पाएंगे। इस चीज़ का ख्याल रखें। इमोशनल हो रहे हैं, सेंटिमेंटल हो रहे हैं, लव केयर महसूस कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आपको लगे कि आप ओवर ही होते जा रहे हैं ऐसा, इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें। अगर आप बहुत ज़्यादा इस वीक अपने आप को पास्ट में रहते हुए पाएँ, होता है ना कभी-कभी हम पुरानी ही बातों पे फोकस कर रहे होते हैं, till the time it is bringing happiness और मॉडरेशन में है, बैलेंस तरीके से है, it's fine, क्योंकि हम अपनी मेमोरीज को अपने माइंड से नहीं निकाल सकते। लेकिन अगर थोड़ा सा भी आपको लगे कि इस पास्ट में रहने की वजह से आप करंट सिचुएशन पे नहीं फोकस कर पा रहे हैं, आप लाइफ में आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, लाइफ तो मैं नहीं कहूँगी क्योंकि आपकी पूरी लाइफ की रीडिंग नहीं है, इस वीक you know आप ठीक से चीज़ों को नहीं डील कर पा रहे हैं, तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें। एंड इन जनरल यहाँ पर गाइडेंस है आप लोगों के लिए, अप्रोच का कार्ड है, बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड है। I don't know आप कितना देख पा रहे हैं इसको। रेड कार्पेट की स्टेयर्स हैं और जैसे ना एक एंट्रेंस है, दरवाज़ा है, बाहर निकलो तो बहुत ही प्यारे पिंक कलर के फ्लावर्स हैं। तो ये कार्ड सबसे पहली चीज़ अराइवल की बात करता है, किसी के आने की भी बात करता है और कहीं प्रॉस्परस कंडीशंस की भी बात करता है, यानी कि जो भी आप चाहते हैं उसके लिए बड़ा एक कंड्यूसिव सा, यूनिवर्स की तरफ से सपोर्टिव सा एक एनवायरनमेंट, एनर्जीज आपके लिए अवेलेबल हैं। और अगर ऐसे में हम अपनी तरफ से एफर्ट नहीं करते हैं तो फिर हम चीज़ों को नहीं पा पाते हैं, क्योंकि यूनिवर्स भी हमें तभी तक हेल्प कर सकते हैं जब तक हम एक्शन इनिशिएटिव्स लें। तो इस चीज़ का भी ख्याल इस वीक ज़रूर करें। नटशेल में जो भी आप चाहते हैं उसको पा पाएंगे अगर आप प्रॉपर तरीके से एक्शन इनिशिएटिव्स लेंगे, क्योंकि यूनिवर्स की तरफ से बहुत एक सपोर्टिव एनर्जीज खासकर इस वीक आप लोगों के लिए अवेलेबल हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Cancer साइन का कार्ड है, इसके हिसाब से वाइट कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेगा एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था एक्वेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए पाइसेस, आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है इनोसेंस, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में बहुत ही आसानी से या बहुत ही सिंप्लिसिटी के साथ आप जो भी चाहते हैं उसको अचीव कर पाएंगे। इस कार्ड को अगर आप देख पा रहे हैं तो जो फिगर है वो मज़े से बैठी हुई हैं और कहीं वाइट दाढ़ी मैच्योरिटी को रिप्रेजेंट करती है, तो बहुत मैच्योर तरीके से चीज़ें डील कर रहे हैं या फिर उनको बहुत एक समझ है, बहुत एक विजडम है चीज़ों को करने की। तो यही कहीं उन्हें एक विजडम इस वीक आपके लिए भी रहती हुई दिख रही है, खासकर आपके प्रोफेशनल फ्रंट में। ऊपर फ्लावर्स हैं वो कहीं ब्लेसिंग्स को रिप्रेजेंट करते हैं यूनिवर्स की तरफ से, और नटशेल में देखिए जो भी चाह रहे हैं, जो भी कर रहे हैं, आपको कहीं एक पॉजिटिव आउटकम, आपको कहीं पॉजिटिव रिजल्ट मिलता हुआ दिख रहा है। कितनी बार ये होता है ना कि हम इतनी जद्दोजहद करते हैं, इतना एफर्ट करते हैं, लेकिन हमें वो रिजल्ट नहीं मिलता है, हमें कहीं वो एक पॉजिटिव आउटकम नहीं मिलता है जो हम चाह रहे होते हैं। और कितनी बारी हम थोड़ा बहुत हल्का फुल्का करते हैं, समझदारी के साथ चीज़ों को डील करते हैं, जो हमारे पास्ट एक्सपीरियंसेस हैं उनसे विजडम, उनसे लर्निंग लेकर हम चीज़ों को डील करते हैं, तो बड़ी आसानी से और बहुत ही you know simplicity के साथ हमें वो एक रिजल्ट मिल जाता है जो कि इतना आसान नहीं होता है मिलना। तो कहीं इस तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं, जहाँ पे फिर से कहूँगी बहुत आउट ऑफ द वे जाके आपको चीज़ों को नहीं करना पड़ रहा है, बहुत ज़्यादा आपको जद्दोजहद नहीं करनी पड़ रही है, आप थोड़ा सा भी एफर्ट कर रहे हैं तो आपको काफ़ी एक पॉजिटिव रिजल्ट मिल रहा है। ऑल इन ऑल ये भी काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। हो सकता है कि आपको इतना फिजिकली you know effort नहीं करना पड़ रहा है, आप सिर्फ अपनी विजडम, अपनी लर्निंग्स के साथ चीज़ों को डील कर रहे हैं, बड़े कंफर्टेबली, बड़े आराम से आप बैठे हुए हैं। बैठे हुए का मतलब ये नहीं कि आप लिटरली बैठे हुए हैं, मतलब चीज़ों को कर रहे हैं और चीज़ें आराम से हो भी रही हैं, आपको वो रिजल्ट्स भी मिल रहे हैं। तो देखिए इस तरीके की एनर्जीज इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट के लिए रहती हुई दिख रही हैं। फिर से कहूँगी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द आउटसाइडर का कार्ड है। अब देखिए द आउटसाइडर हम सबको पता है कि you know बाहर वाला, या फिर अगर आप देख पा रहे हैं तो जो बच्चा है वो एक बंद गेट के आगे खड़ा हुआ है या पीछे खड़ा हुआ है, जो भी आप कह सकते हैं। तो इस कार्ड का मतलब है कि या तो आप किसी के लिए दरवाज़ा बंद कर रहे हैं, अब यहाँ पे किसी के लिए कोई इंसान भी हो सकता है, कोई चीज़ भी हो सकती है, कोई सिचुएशन भी हो सकती है, या फिर कोई आपके लिए दरवाज़ा बंद कर रहा है। अब सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे। फॉर एग्जांपल you know एक ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स हैं आप लोग, और या तो आप किसी एक इंसान को इतना इंक्लूड नहीं कर रहे हैं, अवॉइड कर रहे हैं, इग्नोर कर रहे हैं, या फिर आपको ऐसे लग रहा है कि आपके जो फ्रेंड्स हैं वो आपको इतनी अटेंशन नहीं दे रहे हैं, किसी लेवल पे अवॉइड कर रहे हैं, इग्नोर कर रहे हैं। तो इस तरीके से, मतलब ये नहीं है कि कोई टपाक से आपके मुंह पे दरवाज़ा बंद कर रहा है। दरवाज़ा बंद करने का मतलब ये हो गया कि मतलब अवॉइड कर रहे हैं, इग्नोर कर रहे हैं, और ज़्यादा आपके लिए रहता हुआ दिख रहा है क्योंकि ये आपकी रीडिंग है और ये कार्ड आपके लिए आया है।
तो आपको ऐसे लग सकता है कि भाई वो मुझे अटेंशन नहीं मिल रही है, वो मुझे एक अपने लव्ड वंस की तरफ से अप्रिसिएशन नहीं मिल रही है, या फिर वो मुझे इतना इंक्लूड नहीं कर रहे हैं, अवॉइड कर रहे हैं, कोई बात छुपा रहे हैं। तो इस तरीके की एनर्जीज इस वीक रह सकती हैं। और ये कार्ड मनी का है तो मनी पैसे से रिलेटेड भी छोटे मोटे इश्यूज रह सकते हैं। अब कोई ऐसे घबराने की बात नहीं है, सिंपली you know हो सकता है कोई बड़ी परचेज आप करना चाह रहे हैं, आपको ऐसे लग रहा है कि भाई मेरे पास उतने पैसे नहीं हैं, या फिर आपने किसी को उधार दिया और इस वीक आपको लग रहा था कि वो वापस कर देंगे, वो वापस नहीं कर रहे हैं, या फिर आपको उधार चाहिए, आपको उधार नहीं मिल रहा है, और कुछ के लिए सिंपली हो सकता है आपका खर्चा ज़्यादा हो रहा है। तो किसी भी तरीके से मनी पैसे से भी रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज मसले रहते हुए दिख रहे हैं। उतना कंफर्ट, उतना लग्जरी पर्सनल फ्रंट में नहीं रहता हुआ दिख रहा है। किसी लव्ड वन या फिर खास इंसान से या ओवरऑल लोगों से भी कोई भी एक्सपेक्टेशन है तो उस तरीके से उनकी तरफ से एक रिस्पॉन्स या फिर you know एक जो आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं बिहेवियर, वो नहीं रहता हुआ दिख रहा है। ये आपकी पूरी ज़िंदगी की रीडिंग नहीं है, सिर्फ और सिर्फ इस वीक की रीडिंग है। आप थोड़ा सा अगर अपने थॉट्स को पॉजिटिव रखेंगे, कभी कभी क्या होता है कि सामने वाले के भी अपने जस्टिफाइड रीजंस होते हैं वो ऐसा क्यों कर रहे हैं, लेकिन अगर हम नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड में होते हैं तो हम उस चीज़ को बहुत नेगेटिवली देखना शुरू कर देते हैं और फिर वो चीज़ें और ख़राब होनी शुरू हो जाती हैं। फॉर एग्जांपल, किसी हमारे फ्रेंड ने हमें उस तरीके से नहीं ग्रीट किया या फिर उस तरीके से हमें नहीं बुलाया जिस तरीके से वो नॉर्मली बहुत एक्साइटेड एंथुजियास्टिक होकर बुलाते हैं। अगर हमारी पीछे उनके साथ कोई भी आर्ग्यूमेंट हुई है या किसी भी तरीके का डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हुआ है तो बहुत सारे चांसेस हैं हम परसीव करेंगे कि वो हमसे नाराज़ हैं। और इसके बेसिस पे अगर हम एक स्टोरी अपने माइंड में बनाना शुरू कर दें और उनके लिए गलत गलत अपने मन में सोचना शुरू कर दें तो फिर ये चीज़ बढ़ जाएगी और हमें ऐसे लगने लगेगा कि वो हमें अवॉइड कर रहे हैं और ये रियलिटी नहीं है, ये सच नहीं है। तो इस तरीके की एनर्जीज होने के ज़्यादा चांसेस हैं और ऐसे में बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप सबसे पहले सच को जानें और अपने माइंड में कोई भी नेगेटिव थॉट को या फिर अगर एक्सटर्नल फ्रंट में छोटा मोटा भी इशू है उसको बहुत बड़ा ना बनाएं। पॉजिटिव थिंकिंग ज़रूर रखें क्योंकि पॉजिटिव थिंकिंग बहुत सारी चीज़ें आपकी लाइफ में ठीक कर देगी। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए पीस का कार्ड है और बहुत क्लियर मैसेज है। इस वीक पीस मेंटेन करने पे ज़्यादा फोकस करें। एग्जाम्पल के तौर पे कितनी बारी हमारी हमारे लव्ड वन के साथ आर्ग्यूमेंट हो गई, अब हम उस टाइम पे अपने आप को सही प्रूफ करने पे इतना फोकस कर रहे होते हैं कि हमारा उनके साथ और ज़्यादा लड़ाई बढ़ जाती है। लड़ाई तो चलो जो बढ़ती है बढ़ती है, अपना भी मन का सुकून चला जाता है। तो आप एक बारी उनको समझाएं, दो बारी समझाएं, नहीं समझ रहे हैं ना तो समझ लें बियॉन्ड द पॉइंट कोई इंसान आपके समझाने से नहीं समझता, वो तभी समझते हैं जब उन्हें समझ में आती है। आप सिर्फ एक बारी, मैक्स टू मैक्स दो बारी उनको कह सकते हैं और अगर ऐसा करेंगे तो बियॉन्ड द पॉइंट आप परेशान नहीं होंगे या फिर एक सुकून आपके मन का नहीं जाएगा। क्योंकि जब हम ओवर एफर्ट भी कर रहे होते हैं ना सामने वाले को बताने के लिए भाई तुम गलत हो या तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए, वो तो मानते नहीं है, हम खाम खा परेशान हो जाते हैं। ये सिर्फ और सिर्फ एक एग्जाम्पल है। कहने का मतलब ये है कि choose maintaining peace above everything. And astrology से आप लोगों के लिए एक्वेरियस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था पाइसेस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।